चौथा अध्याएं हे व्यविचार्णियों क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करना परमेश्वर से बैर करना है जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आपको परमेश्वर का बैरी बनाता है क्या तुम यह समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यार्थ कहता है जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है क्या वो ऐसी डालसा करता है जिसका प्रतिफल डाह हो वो तो और भी अनुग्रह देता है इस कारण ये लिखा है कि परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है पर दीनों पर अनुग्रह करता है इसलिए परमेश्वर के अधिन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुमारे पास से भाग निकलेगा परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुमारे निकट आएगा हे पापियों अपने हाद शुद करो और हे दुचेते लोगों अपने हिर्दय को पवित्र करो दुखी हो और शोक करो और रो तुम्हारी हसी शोक से और तुम्हारा आनंद उदासी से बदल जाए प्रभु के सामने दीन बनो तो वह तुम्हें शिरोमनी बनाएगा हे भाईयों एक दुसरे की बदनामी न करो जो अपने भाई की बदनामी करता है या भाई पर दोश लगाता है वह व्यवस्था की बदनामी करता है और व्यवस्था पर दोश लगाता है और यदि तु व्यवस्था पर दोश लगाता है तो तू व्यवस्था पर चलने वाला नहीं, पर उस पर हाकिम ठहरा, व्यवस्था देने वाला, और हाकिम तो एक ही है, जिसे बचाने और नाश करने की सामर्थ है, तू कौन है, जो अपने पडूसी पर दोश लगाता है, तुम जो कहते हो कि, आज या कल हम किसी और नगर में जाकर, वहां एक वर्ष बिताएंगे, और व्यापार करके लाब उठाएंगे, तुम यह नहीं जानते कि कल क्या होगा, सुन तो लो, तुम्हारा जीवन है ही क्या, तुम तो मानो भाप समान हो, जो थोड़ी देर दिखाई देती है, फिर इसके विप्रित तुम्हें यह कहना चाहिए कि, यदि प्रभु चाहे तो हम जीवित रहेंगे, और ये यह वो काम भी करेंगे, पर अब तुम अपनी डिंग पर घमन करते हो, ऐसा सब घमन बुरा होता है, इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता, उसके झाल झाल झाल